नमस्कार हिंदुस्तान। देखें, इस महामारी और निराशा के दौर में एक बेहद खुशखबरी आई है कि हमारी अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी समझ जाने वाली भारतीय मानसून, जिसे हम दक्षिणी पश्चिमी मानसून कह रहे हैं, लगभग नियत समय पर, लगभग नियत समय पर संपूर्ण भारतीय महाद्वीप को सामान्य तरीके से प्रभावित करने वाली है। जब यह खुशखबरी आई तो भारतीय किसानों के साथ साथ अर्थव्यवस्था से संबंधित प्रत्येक मानव के चेहरे खुशी से खिल गए। इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट अर्थात भारतीय मौसम विभाग ने जो सूचना दी है उसके अनुसार इस साल भारतीय मानसून अर्थात दक्षिणी पश्चिमी मानसून सामान्य स्थिति में है। सामान्य स्थिति का मतलब कि 100 परसेंट वर्षण का अवक्षेप हमें प्राप्त होने वाला है, लेकिन जब सामान्य की बात होती है तो उसमें विचलन देखा जाता है और विचलन एक स्वाभाविक पक्ष है। विचलन कितना देखा जाएगा? यदि सामान्य की बात की जाती है तो ये समझो कि चार प्रतिशत कम या ज़्यादा, तो मानसून या तो 96 परसेंट या 104 प्रतिशत के मध्य रहने वाले, यानी 94 प्रतिशत तक वर्षा, 94 प्रतिशत से लेकर 104 प्रतिशत के मध्य वर्षा करेगी। लेकिन यह एक औसत है। विचलन इसलिए कि यह एक अति जटिल वायुमंडलीय परिसंचरण के अंतर्गत संपादित होने वाली एक ऊष्मागतिक प्रक्रम है, इसलिए इसमें काफी विचलनशीलता देखी जाती है और इसे अनेक कारक प्रभावित करते हैं और वो वे कारक जलमंडल से संबंधित हैं, वायुमंडल से संबंधित हैं, स्थलमंडल से भी संबंधित है और साथ ही मानव की जो क्रियाकलाप है उससे भी संबंधित है। कहा जाता है कि भारतीय अर्थव्यवस्था मानसून की जुआ है, gamble of in gamble of monsoon, Indian economy gamble of the monsoon. Monsoon आई तो हमारी अर्थव्यवस्था संपूर्णता के साथ सर्वांगीण विकास करती है। अगर मानसून ने धोखा दिया तो इसमें काफी नकारात्मक विचलन देखा जाता है। जहां तक मानसून के आने का दिवस है तो भारत के मुख्य भूमि से एक जून को यह टकराती है मालाबार तट अर्थात केरल से। लेकिन इससे पूर्व भारत की अगर भौगोलिक प्रवृत्ति की हम बात करें तो यह 20 मई के आसपास अंडमान निकोबार द्वीप को प्रभावित करती है।
लेकिन अगर एक कालक्रम हम देखते हैं कि भारतीय मानसून कब कब कहाँ आती है तो एक औसत टाइम टेबल दिया गया है, एक नियत समय, समय नियत कर दिया गया है कि लगभग इस काल के दौरान, कहने का तात्पर्य हुआ ग्रीष्म काल के दौरान जब मई जून का महीना आता है तो इस दौरान मई जून जुलाई के मध्य किन किन स्थान पर इसका प्रभाव देखा जाता है। तो 20 मई को यह, जैसा कि बताया कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह 1 जून को मालाबार तट जो केरल का तट है और उसी दिन मिजोरम और त्रिपुरा वाले भाग को प्रभावित करती है। सात, पाँच से सात जून के मध्य कोलकाता, 10 जून को मुंबई, 11 जून को पटना और 15 जून को सौराष्ट्र मध्य भारत को प्रभावित करती है और लगभग 25 जून के आसपास दिल्ली यानी राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र को प्रभावित करती है और इसी के आसपास जयपुर वाले क्षेत्र को भी यह हल्की फुल्की प्रभावित करने लगती है और 30 जून, जून तक संपूर्ण पंजाब को और जुलाई के प्रथम सप्ताह में यह जो है लगभग जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान तक पहुंच जाती है। तो ये सामान्य सी परिस्थिति है। तो जैसा कहा गया कि आईएमडी ने, भारतीय मौसम विभाग ने सूचना प्रदान कर दी है कि ये मानसून लगभग नियत समय से लगभग समय इसलिए लिया कि अभी-अभी जो सूचना प्राप्त हुई है, दो दिन पहले भी सूचना प्राप्त हुई थी, आज कंफर्म कर दिया गया कि मानसून 3 जून को मालाबार तट से टकराने वाली है। यद्यपि इसमें कुछ विचलनशीलता देखी गई, विचलनशीलता में कहा कि एक जटिल वायुमंडलीय परिसंचरणीय प्रक्रिया है जिसमें ऊष्मा गति का सिद्धांत लागू होता है और जहां से मानसून चलती है व्यापारिक पवनों के रूप में, उसमें बहुत ज्यादा कारक इसको प्रभावित करते हैं। स्थल मंडल, वायुमंडल, जलमंडल, यहाँ तक कि जयमंडल के कारक भी प्रभावित कर रहे हैं वर्तमान में। तो बताया गया कि 1 जून के बजाय मालाबार तट से मानसून 3 जून को टकरा रही है। अब देखो, जैसे मानसून शब्द आ जाता है तो जिज्ञासा होती है कि समझे क्या है। तो जैसे हमने कह दिया कि यह एक जटिल प्रक्रिया है और यह जटिल प्रक्रिया सूर्य और पृथ्वी की सापेक्षिक स्थिति पर निर्भर करती है। जैसा कि हम देखते हैं कि सूर्य और पृथ्वी की सापेक्षिक स्थिति हमेशा परिवर्तनशील है और इस पर परिवर्तनशीलता को नाम हम देते हैं सूर्य का उत्तरायण और दक्षिणायन होना। तो जब सूर्य उत्तरायण होता है तो भारत भूमि उपमहाद्वीप हीटर के समान गर्म होने लगता है, तो यहाँ लो प्रेशर विकसित होता है। जब लो प्रेशर विकसित होता है तो जो दक्षिणी महासागर, हिंद महासागर और दक्षिणी प्रशांत महासागर में जो विचलनशीलता देखी जाती है, वहां से आने वाली व्यापारिक पवनें वायुदाब प्रवणता के कारण, तापमान प्रवणता और वायुदाब प्रवणता के कारण इस संपूर्ण क्षेत्र को प्रभावित करती हैं। यह दक्षिणी गोलार्ध की व्यापारिक पवनें होती हैं जो कि कार्यात्मक रूप से जब विचलन प्रकृति होती है सूर्य और पृथ्वी के मध्य, कहने का मतलब सूर्य दक्षिणायन से उत्तरायण होता है, तो यह जो कार्यात्मक प्रवृत्तियां चेंज हो जाती हैं और व्यापारिक पवनें ही मानसूनी पवनों के रूप में आती हैं। और जैसे दक्षिणी गोलार्ध से उत्तरी गोलार्ध में इंटर करती हैं, कोरियालिस बल से प्रभावित होकर अपनी दाहिनी ओर क्या होती हैं, स्थानांतरित होती हैं। और जैसे वो स्थानांतरित होगी कहाँ पर, विषुवत रेखा पर जब आती है मेस्केरियन हाईलैंड के आसपास, हिंद महासागर में क्या है, एक मेस्केरियन हाईलैंड है, वहां पर जैसे ही आती हैं तो कोरियालिस बल से प्रभावित होकर अपनी दाहिनी ओर विचलित होती है और उत्तरी पूर्वी दिशा में होते हुए संपूर्ण उपमहाद्वीप को प्रभावित करती हैं।